जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं GlobalConflictहिंदी। दोस्तों, ऑलरेडी इंडियन एयरफोर्स के 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर को लेके यूरोप के देश रशिया और अमेरिका के बीच में बहुत बड़े कंपटीशन चल रहा था। पर दोस्तों, अब इंडियन नेवी के सबमरीन के प्रोजेक्ट को लेके France और रशिया के बीच में लड़ाई शुरू हो गया। दोस्तों, मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट 75 आई का बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि ये सबमरीन का प्रोजेक्ट है न्यूक्लियर सबमरीन। रिपोर्ट के मुताबिक एक तरीके से इंडियन नेवी के न्यूक्लियर सबमरीन में कौन मदद करेगा, इसे लेके France और रशिया के बीच में एक तरीके का लड़ाई चल रहा है। बेसिकली दोनों देश ही चाहता है कि इंडिया के प्रोजेक्ट में उनके द्वारा मदद किया जाए, और दोस्तों ऐसा मदद जो अब तक शायद ही कोई देश किसी अन्य देश को किया होगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से भारत को मदद करने को लेके ये दोनों देश एक दूसरे के सामने आ गया और एक तरीके का दोनों देशों के बीच में लड़ाई चल रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि इंडिया के द्वारा जब भी कोई प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने को लेकर टेंडर जारी किया जाता है, तब भी उसे हासिल करने को लेकर वेस्टर्न देशों से शुरू करके रशिया तक में होड़ लग जाता है। और हर बार दोस्तों इस तरीके के टेंडर को जीतने के लिए लड़ाई जैसे सिचुएशन बन जाता है और ऑफर का ऐसा बारिश होता है कि जो कभी कोई देखा ना हो। इंडियन एयरफोर्स के 114 फाइटर एयरक्राफ्ट के टेंडर में भी ऐसे ही ऑफरों का बारिश हो रहा है और बिना टेंडर के अब इंडियन फ्यूचर न्यूक्लियर पावर सबमरीनों के प्रोजेक्ट में भी ऐसे ही ऑफरों का बारिश हो रहा है, बल्कि ऑफर तो ऑफर, ऑफर को लेकर लड़ाई भी हो रहा है। दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि प्रोजेक्ट 75 आई के अलावा इंडियन नेवी के कुछ न्यूक्लियर पावर सबमरीनों का भी प्रोजेक्ट है, जिनमें से छह सबमरीन तो न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन है, जिसे प्रोजेक्ट 75 अल्फा मतलब पी सेवेंटी फाइव ए कहा जा रहा है। तो वहीं पे तीन सबमरीन नेक्स्ट जनरेशन के nuclear power ballistic missile submarine मतलब एस फाइव क्लास का सबमरीन है। और अब रिपोर्ट के मुताबिक इन सबमरीनों के प्रोजेक्ट में मदद करने को लेकर France और रशिया एक दूसरे के सामने आ चुका है और एक तरीके से ऑफरों के साथ एक दूसरे के साथ भयंकर लड़ाई कर रहा है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल इस तरीके के सबमरीनों में भारत को मदद चाहिए बोल के भारत की तरफ से कभी भी पब्लिकली नहीं कहा गया है, पर संभावित प्रोजेक्ट में ऐसा कुछ ऑप्शन है जिसके अंतर्गत ये दोनों देश भारत को मदद कर सकता है और एक तरीके से इस प्रोजेक्ट में जुड़ सकता है। प्रोजेक्ट में जुड़ने का इच्छा दोनों देशों का ही है और इसके पीछे कई तरीके के कारण है, जिनमें सबसे पहला कारण है प्रोजेक्ट का लागत। अब सबके जानकारी के लिए बता दूं कि जो प्रोजेक्ट 75 अल्फा मतलब indigenous nuclear power attack submarine का प्रोजेक्ट है, इसका लागत करीबन 1.2 लाख करोड़ मतलब 15 बिलियन डॉलर है। तो वहीं पे एस फाइव क्लास के सबमरीन को लेकर बताया जा रहा है कि इसके डिजाइन और डेवलपमेंट के फेज तक ही 1.3 बिलियन डॉलर खर्चा किया जाना है और माना जा रहा है कि ये प्रोजेक्ट भी काफी बड़ा प्रोजेक्ट होगा क्योंकि सबमरीन भी अपने आप में काफी बड़ा है। दोस्तों, मल्टी बिलियन डॉलर के इन दोनों प्रोजेक्टों में अगर कोई एक देश टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट के रूप में जुड़ सकता है तो उस देश को भी कई बिलियन डॉलर का फायदा होगा और इसे देखते हुए ही एक तरीके से France और रशिया के बीच में रेस हो रहा है। हालांकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो दोनों देश ही ऐतिहासिक रूप में भारत का क्लोज तरीन एलाई रह चुका है और महत्वपूर्ण हथियारों का सप्लाई अब तक कर चुका है। पर न्यूक्लियर पावर सबमरीनों के टेक्नोलॉजी को देखा जाए तो ये एक तरीके का ऐसा टेक्नोलॉजी है जिसके ऊपर रेस्ट्रिक्शन है और कोई भी देश किसी अन्य देश को ऐसे टेक्नोलॉजी नहीं दे सकता। इवन दोस्तों, अब तक इतिहास में क्लोज तरीन एलाई इवन कहा जाए तो सबसे क्लोज एलाइज भी इस तरीके का टेक्नोलॉजी किसी अन्य देश को नहीं दिया है।
और अगर ऐसा होता है तो ये इतिहास में पहली बार होगा जब दो देश भारत को परमाणु शक्ति संपूर्ण सबमरीनों को बनाने के लिए इस तरीके का मदद करेगा। हालाँकि दोस्तों, ऐसा ट्रेंडिंग या फिर कहे तो इस तरीके के नियमों को उल्लंघन करके आगे बढ़ने का शुरुआत तो अमेरिका के द्वारा ही किया गया था। कुछ महीने पहले आप लोगों को पता होगा कि अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन के द्वारा ऑकस संगठन का गठन किया गया, जो बेसिकली कुछ और नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों से लैस करने को लेकर था, जिसमें ब्रिटेन और अमेरिका के द्वारा ऑस्ट्रेलिया को सबमरीन निर्माण करने का टेक्नोलॉजी दिया जाएगा। और दोस्तों, इसके बाद अमेरिका या वेस्टर्न देशों के तरफ़ से France या रशिया के ऐसे ऑफरों के ऊपर किसी तरीके का प्रतिक्रिया देने का कोई सवाल ही नहीं उठता है। अब दोस्तों, दोनों देशों के तरफ़ से मतलब France और रशिया के तरफ़ से भारत को जिन जिन टेक्नोलॉजी का ऑफ़र किया जा रहा है, देखा जाए तो इस तरीके के टेक्नोलॉजी भारत तो बनाने में सक्षम है, लेकिन इसे भारत को बनाने के लिए शायद थोड़ा और समय लगे। मतलब अगर इन देशों से भारत ये टेक्नोलॉजी को हासिल करता है तो काफ़ी कम समय में भारत के ये न्यूक्लियर पावर सबमरीन तैयार हो सकेगा। भारत के द्वारा बेसिकली फ़र्स्ट जनरेशन के अरिहंत क्लास के सबमरीनों के निर्माण के बाद डायरेक्टली थर्ड जनरेशन के एस फाइव क्लास के सबमरीनों के निर्माण के ऊपर काम किया जाना है। और दोस्तों बेसिकली ऐसे अगर एक जनरेशन के सबमरीनों में गैप देके काम किया जाता है तो काम में थोड़ा लंबा इंतज़ार करना पड़ता है, क्योंकि इस बीच में कई तरीके के ऐसे टेक्नोलॉजी होता है जिसका डेवलपमेंट करना आवश्यक है। France के और रशिया की तरफ़ से ऐसे ही टेक्नोलॉजी का ऑफ़र किया जा रहा है जो उनके पास है और भारत को डेवलप करने के लिए थोड़ा समय लगेगा। बेसिकली दोस्तों, France की तरफ़ से भारत को जो सबमरीनों के टेक्नोलॉजी का ऑफ़र किया जा रहा है, ये नॉन न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी तो है, लेकिन न्यूक्लियर पावर सबमरीनों में खास करके नेक्स्ट जनरेशन के सबमरीनों में इस्तेमाल हो सकता है। और कुछ अनऑफिशियल फ्रेंच सोर्सेज की तरफ़ से जानकारी दिया जा रहा है कि ऐसे टेक्नोलॉजीज़ में सबसे महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी है पंप जेट प्रोपल्सन टेक्नोलॉजी, जो कि एक तरीके के नेक्स्ट जनरेशन टेक्नोलॉजी है, जो सबमरीनों को पानी के नीचे काफ़ी तेज रफ्तार में आगे बढ़ने में मदद तो करता है, साथ में सबमरीनों को साइलेंट भी रखता है। हालाँकि इसके अलावा France के कुछ सोर्सेज की तरफ़ से ये भी बताया जा रहा है कि भारत के सामने France के द्वारा नया जनरेशन के कई तरीके के नेविगेशनल और अन्य कम्युनिकेशन सेंसर्स और इक्विपमेंटों का भी ऑफ़र रखा गया है, जो सबमरीनों को कमांड करने के लिए अति आवश्यक होता है और नेक्स्ट जनरेशन के सबमरीनों में ऐसे कंपोनेंटों का ज़रूरत काफ़ी अधिक होता है। वहीं पे दूसरी तरफ़ रशिया के ऑफ़र को लेकर खबरों में बताया जा रहा है कि रशिया भारत को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में मदद करने के लिए तैयार है। आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि ऑलरेडी रशिया भारत के साथ फ़र्स्ट जनरेशन के अरिहंत क्लास के सबमरीनों के प्रोजेक्ट में काम कर चुका है और एक तरीके से भारत को ऐसे सबमरीनों को डेवलप करने में इनडायरेक्टली मदद कर चुका है। दोस्तों, मदद के स्वरूप रशिया के तरफ़ से ही भारत को अपने न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों को लीज में दिया गया था और बताया जाता है कि इन सबमरीनों के ही लीज के बदले भारत को कई सारे टेक्नोलॉजियों के बारे में जानने का जहाँ पे मौका मिला तो वहीं पे सबमरीनों से ही भारत के क्रू को ट्रेन किया गया। हालाँकि दोस्तों, रिपोर्ट में यही बताया जाता है कि अरिहंत क्लास में जो न्यूक्लियर रिएक्टर का इस्तेमाल होता है उसके डेवलपमेंट में भी रशिया की तरफ़ से ही मदद किया गया था। हालाँकि यह संपूर्ण मदद नहीं था, बल्कि एक टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट था। वहीं पे दूसरी तरफ़ नए ऑफ़र के तहत बताया जा रहा है कि ऐसे ही सेम मदद रशिया की तरफ़ से भारत के नेक्स्ट जनरेशन के न्यूक्लियर रिएक्टर में भी करने का बात कहा जा रहा है, जो एस फाइव क्लास के न्यूक्लियर पावर बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीनों के साथ साथ प्रोजेक्ट सेवेंटी अल्फा क्लास के न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों में भी इस्तेमाल हो सकेगा। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इस तरीके के रिएक्टर करीबन 190 मेगावाट का होगा, जो अरिहंत क्लास के रिएक्टरों के मुकाबले में करीबन दुगना पावर जनरेट कर सकता है। अब दोस्तों, इन दोनों देशों के भारत के साथ सबमरीनों को लेकर क्या संबंध है उसे थोड़ा जानेंगे तो हमें पता चलेगा कि दोनों देश ही भारत को मदद करने के लिए क्यों आगे आ रहा है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल भारत में जो सबसे ताकतवर तरीन कन्वेंशनल सबमरीन है, जिसे कि कलवेरी क्लास के सबमरीन कहा जाता है, ये फ्रेंच ओरिजिन सबमरीन है। France के ही मदद से इन सबमरीनों को भारत में मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड में निर्माण किया गया है और दोस्तों, इन सबमरीनों के बाद इसके अपग्रेडेड वर्जन का भी ऑफर France की तरफ से भारत को किया जा चुका है। हालांकि प्रोजेक्ट 75 से फिलहाल France अपने आप को विड्रॉल कर लिया है, क्योंकि इसका आवश्यकता पूरा करने का क्षमता फिलहाल France के पास नहीं है। पर प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत France के द्वारा अपने बराकुडा क्लास सबमरीनों का भी ऑफर किया गया है, जो France के नया जनरेशन के न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन है और इसे दुनिया के सबसे छोटे आकार के न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन भी कहा जाता है। France की तरफ से इसके नॉन न्यूक्लियर डिजाइन का ऑफर भारत के सामने रखा गया है, ताकि भारत एक ऐसे सबमरीन को अपने बेड़े में शामिल कर सके जो हाईली सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी के साथ लैस है और वजन में और आकार में प्रोजेक्ट 75 आई की आवश्यकताओं को पूरा करने के साथ साथ बड़े और भारी भरकम हथियारों से भी लैस हो सकेगा। जबकि दूसरी तरफ रशिया के साथ भारत के अगर सबमरीनों के रिश्ते को देखा जाए तो भारत के बेड़े के किलो क्लास के सबमरीन असल में रशियन ओरिजिन सबमरीन है। अब दोस्तों, रशिया के साथ भारत का सबमरीन का रिश्ता France के मुकाबले में काफी अधिक मजबूत है। ऑलरेडी दो nuclear power submarine Bharat Russia से लीज में लेकर इस्तेमाल कर चुका है और दोनों का ही लीज के समय पूरा होने के बाद भारत के द्वारा इसे रिटर्न भी किया जा चुका है। तीसरा सबमरीन को भी भारत के द्वारा लीज में लिया गया है, जो रशिया में भारत के मुताबिक ढाला जा रहा है और साल 2025 से ये इंडियन नेवी में एक्टिव होगा। और दोस्तों, न्यूक्लियर पावर सबमरीन लीज में देने का घटना दुनिया में ऐसा पहला घटना है जो रशिया की तरफ से भारत को दिया गया है। इससे आप लोगों को अंदाजा लग गया होगा कि न्यूक्लियर पावर सबमरीनों के मामले में रशिया भारत को अब तक कितना मदद किया है और आने वाले समय में कितना मदद कर सकता है। वहीं पे दोस्तों, अब सवाल यह है कि दोनों देशों की तरफ से भारत के सामने ऑफर के रूप में अलग अलग टेक्नोलॉजी का ऑफर रखा गया है, तो ऐसे में क्या भारत ये दोनों देशों के ही ऑफर को एक साथ उपयोग कर सकता है? फिलहाल अगर दोनों देशों के रिश्ते को देखा जाए, मतलब France और रशिया के रिश्ते को देखा जाए, तो ये यूक्रेन के लड़ाई के कारण एक तरीके से काफी खराब चल रहा है। मतलब ऐसा तो संभावना नहीं है कि किसी एक प्रोजेक्ट में दोनों देश ही एक साथ मिलकर काम करे, पर दोस्तों ऐसा हो सकता है कि दोनों देशों के टेक्नोलॉजी को ही भारत द्वारा अलग अलग से लेके अपने फायदे में इस्तेमाल किया जाए। और दोस्तों, मैं ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि दोनों देश ही भारत का क्लोज तरीन एलाई है और दोनों देशों को ही भारत का बेस्ट फ्रेंड कहा जाता है। France को अगर देखा जाए तो France भारत के लिए एक ऐसे उभरता हुआ दोस्त है जो सभी हदों को पार करते हुए भारत को हर तरीके के मदद के लिए तैयार रहता है। जबकि रशिया को अगर देखा जाए तो ऐतिहासिक रूप में भारत रशिया के सबसे पुराने और सबसे क्लोज तरीन दोस्त है, जो भारत को हर वक्त हर खराब सिचुएशन में मदद कर चुका है। ऐसे में दोनों देश भारत के मदद से पीछे हटेगा ये तो कहना गलत है। और दोस्तों, भारत के पास कूटनीतिक इतना क्षमता है कि दोनों देशों को एक साथ लेके भी भारत आगे बढ़ सकता है। कुल मिलाकर दोस्तों, आप कूटनीतिक तरीके से और भारत की आवश्यकताओं को देखते हुए इस तरीके से भारत को काम करना चाहिए कि दोनों देशों से ही इन टेक्नोलॉजियों को हासिल किया जाए और अपने फायदे में इस्तेमाल करते हुए अपने न्यूक्लियर पावर सबमरीनों को जल्द से जल्द तैयार किया जाए। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।